हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। उम्मीद है आप सभी खैरियत से होंगे। आज मैं लेकर आई हूं आपके लिए Buttery Aloo ki katliyon की recipe. इतना ज़बरदस्त का इसका test है ना, एक बार अगर आप ये वाला Buttery Aloo ki katliyan खा लिए ना, सिर्फ इसमें 4 इंग्रेडिएंट्स यूज़ होंगे, टमाटर, हरी धनिया, हरी मिर्ची और आलू। बस इसके अलावा आपको और कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन इतना ज़बरदस्त की रेसिपी आपकी ये बन करके तैयार होगी ना। इसके अलावा इसमें हमने एक जो ट्विस्ट डाला है ना, वो आपको सच में इंस्पायर कर देगा। एक बार इस तरीके से ज़रूर बना करके देखना। यहाँ पर मैंने 4 से 5 आलूओं को अच्छे से छिल करके उसकी इस तरीके से कतलियाँ तैयार कर लिए हैं, कट कर लिए हैं। बहुत ज़्यादा पतली नहीं है, बहुत ज़्यादा मोटी नहीं है, मीडियम साइज़ की पतली पतली स्लाइड्स कट कर लिए हैं। अब हम कढ़ाई रखेंगे गैस पर और इसमें हम डालेंगे आधा कप तेल। आप कौन सा भी तेल ले सकते हैं, राई का ले या फिर आप जो भी तेल खाना पसंद करते हैं उसे। और जो हमने आलू की कतलियाँ कट करके रखी है ना, छान करके बढ़िया से धुल करके छान करके, इसमें किसी भी तरह की पानी नहीं है, तो इसमें हम सारे इस तरीके से कढ़ाई के अंदर डाल देंगे। और हल्का सा जब एक तरफ कलर इसका गोल्डन ब्राउन कलर आने लगे तब इसे हम पलट देंगे। इस वक्त हमें बहुत ज़्यादा फास्ट फ्लेम नहीं रखना है और ना ही बहुत ज़्यादा स्लो, हमें इसे मीडियम फ्लेम पर फ्राई करना है ताकि ये बहुत ज़्यादा डार्क भी ना हो और बहुत ज़्यादा पके भी नहीं। हमें इसे बस 90% तक कुक करना है और बस 10% तक रहने देना है। तो इस तरीके से हमें अच्छे से चलाते हुए, उलटते पलटते हुए बढ़िया से इसे फ्राई कर लेना है। जब इसका अच्छा सा कलर आ जाए तब इसे हम तेल से निकाल लेंगे और इसे साइड में रख देंगे। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को भी लाइक कर दीजिए और अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें। और ये वाली रेसिपी मेरी तरफ से रिक्वेस्ट है कि एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई करके देखें, आप सच में इसके फ़ैन हो जाएंगे। इतना ज़बरदस्त का इसका test लगता है। तो मैंने यहाँ पर सारे आलू की कतलियों को निकाल लिया है फ्राई करके। अब मैं यहाँ पर तेल थोड़ा सा कम कर दे रही हूँ, आप चाहें तो पूरा तेल का यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पर 2 चम्मच तेल निकाल ली हूँ। अब इसी में हम डाल देंगे आधा चम्मच ज़ीरा और बढ़िया से इसे गर्म हो जाने के बाद, बढ़िया से इसका तड़का लग जाने के बाद हम इसमें डाल देंगे जो हमने टमाटर छोटे साइज़ के 3 टमाटर लिए थे, उसे इस तरीके से चॉप्स में कट कर लिया है और इसे डाल करके अच्छे से इसे चला लेना है और हल्का सा जब ये सॉफ्ट हो जाए तब तक के हमें इसे कुक कर लेना है। अब इसमें हम डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो डालें, नहीं चाहें तो आप स्किप भी कर सकते हैं। ये वैसे भी बहुत ज़बरदस्त की बनेगी। अदरक लहसुन का पेस्ट डालने के बाद 2 से 3 मिनट तक के इसे चलाते हुए बढ़िया से इसे भून लेना है ताकि इसकी स्मेल जो है अदरक लहसुन की वो थोड़ी सी ख़त्म हो जाए। अब इसमें हम इसी स्टेज पर डालेंगे ये हमारी जादुई Buttery Aloo ki katliyon की जान। ये है 1 चम्मच मैंने यहाँ पर बटर डाल दिया है। जी हाँ, इससे बटर डालने से इसको जो रिचेस्ट फ्लेवर मिलता है वो तो अलग से ही इतना ज़बरदस्त का इसका खुशबू आ जाता है ना कि आप कहीं भी बहुत दूर रहेंगे ना, घर के किसी भी कोने में रहेंगे, आपको इसका खुशबू अपनी तरफ खींच करके लेकर ही आ जाएगी। इन्हें भी हमें 2 मिनट तक के बढ़िया से भूनने के बाद इसमें मैंने यहाँ पर 4 से 5 हरी मिर्चियों को इस तरीके से कट कर लिया है, थोड़े लंबे लंबे शेप में कैंची की मदद से। और इसी के साथ यहाँ पर धनिया पत्ती को भी कट कर लिया था और इसे भी डाल करके बस 1 मिनट तक के इस तरीके से चला लेंगे। और अब इसमें हम डाल देंगे पानी। पानी यहाँ पर मैं 1 कप से थोड़ा सा ज़्यादा डाल रही हूँ। आपको जितना ग्रेवी पसंद है, अगर आप ग्रेवी वाला पसंद करेंगे तो फिर आप ग्रेवी वाला बना सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर इसे एकदम स्टू टाइप बनाऊँगी तो फिर बस इतना पानी इनफ रहेगा, 1 कप से थोड़ा सा ज़्यादा। अब यहाँ पर मैंने 1 छोटा चम्मच नमक डाल दिया है। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच यहाँ पर मैंने डाल दिया कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर। इन सभी को अच्छे से पका लेना है 2 से 3 मिनट तक के फास्ट फ्लेम पर। और जब अच्छा सा ये देखिए कलर आ गया हमारे इस ग्रेवी में, तो अब हमने जो फ्राई करके आलू की कतलियों को रखा है उसे इसमें डाल देंगे और अच्छे से इसमें डाल करके बढ़िया सा मिक्स कर लेना है। हमारे जो ये आलू की कतलियाँ हैं वो ऑलरेडी 90% तक के पक चुकी हैं, तो अब इसे हमें बहुत ज़्यादा पकाने की नहीं ज़रूरत है। बस हमें इसे ग्रेवी में डालने के बाद ढक करके इसे हम मीडियम फ्लेम पर 3 से 4 मिनट तक के इस तरीके से कुक कर लेंगे। और इसके बाद हम देखेंगे, ये देखिए बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त की Buttery Aloo ki ktliya हो गई हैं तैयार। एक बार इस तरीके से ज़रूर बना करके देखें, बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस मज़ेदार की लगती है, इतना यमी कि इतने कम इंग्रेडिएंट्स में इतना ज़्यादा टेस्टी आपने रेसिपी शायद ही कभी खाई होगी। इतना सच में मैंने किसी मशहूर शेफ़ को बोलते हुए सुना था कि कम चीज़ों में जितना बेहतरीन रेसिपी बनकर के तैयार होती है ना, वो शायद आपका टेस्ट कभी आपके मुंह से नहीं जाती है। सच में वही मैंने ट्राई किया और बहुत गजब की बनी। Thank you for watching.